Hello friends, welcome to my YouTube channel again, right. So last time हमने टॉपिक शुरू किया हुआ था अपना Gene Action का, उसी को मैं थोड़ा फर्दर प्रोसीड करता हूँ। हमने ऑलरेडी जो हमारे दो पॉइंट थे, एक तो लीथल जीन वाला और कंप्लीट डोमिनेंस वाला हमने डिस्कस कर चुके हैं, तो होप आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर नहीं समझ आता, कोई डाउट रहता तो मैं बार बार बोलता हूँ, प्लीज़ don't feel anything, सिर्फ मुझे कमेंट में बता दीजिए करिए कि ये वाला इशू है, ये डाउट है। So I try to clear that one also, right. तो आज मैं आपके लिए जो हमारा बेसिकली जो फोर्थ है role of gene involve, right. तो जो थर्ड, सॉरी थर्ड जो है मेरे पास based on epistatic gene actions के लिए, राइट। तो एपिस्टेसिस हम जानते हैं, एपिस्टेसिस का मतलब होता है व्हेन जो एक जीन है उसका एक्सप्रेशन जो है वो डिपेंड करता है another gene. When expression of gene depend on presence और एब्सेंस ऑफ अनदर जीन। बाकी में क्या था, एक ही जीन के जो एलील हैं वो इफेक्ट कर रहे थे, बट इसमें क्या है, ये तो है ही है, बट इसका जो इन्फ्लुएंस है वो दूसरे जीन जो है वो इसको इन्फ्लुएंस कर रहा है। ट्राई टू अंडरस्टैंड एपिस्टेसिस, अगर आपने नहीं समझा, मेरे पुराना टॉपिक है, अब मैंने वीडियो उसको बना के डाला हुआ आपके लिए, अगर आपको उसमें कोई डाउट है तो वो वहाँ से क्लियर कर सकते हैं, राइट। तो इसमें जो दूसरा जीन है वो इंट्रैक्शन है जो उसको इन्फ्लुएंस करता है, उसको बोलते हैं हम epistasis, right. At interaction of gene at different loci that affect the same character, right. अब इसमें देखिए दो चीज़ें होंगी, एक तो होगा जिस, एक जो होगा वो इफेक्ट करेगा, एक जो होगा जिसका इफेक्ट मास्क होगा। अब जो मास्क कर रहा है हुज, उसको बोलते हैं हम एपिस्टेटिक जीन that effect, और जो मास्क कर रहा है एक्शन ऑफ अदर जीन को उसको बोलते हैं एपिस्टेटिक। और जो हो रहा है, राइट, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। एक तो हो गया जो आपका, ये आपके पास दो हैं, gene that mask the action of another gene, ये इसके जीन को इफेक्ट कर रहा है, इसको बोलते हैं हम एपिस्टेटिक जीन, याद रखिएगा। और जो मास्क हो रहा है ये वाला, इसको बोलते हैं हम हाइपोस्टैटिक जीन, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट आपको पूछा जा सकता है, राइट। तो इसको बोलते हैं हम हमारे पास एपिस्टेटिक Gene Action. अब मान लो कुछ कोई ने कुछ एक्सप्रेशन शो करना था, कोई जीन था हमारे पास, उसका कुछ एक्सप्रेशन था जो उसने शो करना था, बट इस एपिस्टेटिक ने इसको ब्लॉक कर दिया और इसका एक्सप्रेशन जो है वो जो आना था वो नहीं आया, राइट। तो इसको बोलते हैं हम एपिस्टेटिक Gene Action. इसके कारण हमारी काफ़ी रेशोज इन्फ्लुएंस होती हैं, जिसमें मैं आपको दे रहा हूँ, ये इंपॉर्टेंट है एज़ पर बीएससी आप अगर हो तो आप इसकी, इसको डायरेक्टली याद करने की कोशिश करिएगा, ये एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाए हेरिडिटी फैक्टर्स, ये मैंने आपके लिए समझाऊंगा, हो सकता है वीडियो बनाऊँ जल्दी, राइट। Then next है मेरे पास based on number of gene involve, कितने जीन इन्वॉल्व हैं उसके एक्सप्रेशन के लिए, राइट। जनरली हम बोलते हैं एक जीन एक को कंट्रोल करता है, उसको बोलते हैं one gene. Each character is controlled by one gene. अगर दो जीन मिलके कर रहे हैं then digenic, as name suggest, mono, di, oligo, फ्यू जीन, पॉलीजेनिक काफ़ी ज़्यादा, राइट। तो ओलिगो और पॉली में ज़्यादा नहीं है, बस ओलिगो में थोड़ा कम है और पॉली में उससे ज़्यादा, राइट। तो एक single gene controlled the effect of single gene, जो हम बेसिकली बोलते हैं एक जीन है वो एक ही सिंगल, अगर ये राउंड वाला जीन है तो ये राउंड कलर को इन्फ्लुएंस करेगा, राइट। इसको बोलते हैं हम जनरली नॉर्मल जीन जो हमारे जो कंट्रोल करते हैं, right. But some characters are known to be controlled by number of gene. अब हो सकता है कोई आपका करेक्टर है, मान लो सी मान लो करेक्टर, इसको काफ़ी जीन जो है वो मिलके कंट्रोल कर रहे हैं तब ये करेक्टर शो होता है, इसको बोलते हैं हम पॉलीजीनिक करेक्टर, राइट। तो एक जीन जो है, एक करेक्टर जो है उसको शो करने के लिए काफ़ी जीन इन्वॉल्व हो रहे हैं, इसको बोलते हैं पॉलीजेनिक, राइट। सेकंड है मेरे पास, इसके बाद आता है फोर्थ, जो फिफ्थ वन है वो है बेस्ड ऑन प्लियोट्रिज्म और प्लियोट्रॉपिक Gene Action. इसमें क्या होता है, अब उसमें हमने देखा था काफ़ी जीन एक को कर रहे थे, इसमें क्या होता है काफ़ी जीन जो है, right, but some of gene are known to affect और controlled more than one character. देखो उसमें जो था एक करेक्टर को काफ़ी जीन कंट्रोल कर रहे थे, राइट। इसमें क्या है, एक जीन काफ़ी करेक्टर्स को कंट्रोल कर रहा है, right, right. A single gene will able to affect many characters और more than one character is known as pleiotropism. याद रखिएगा काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है। Polygenic, a single character controlled by many gene, pleiotropism, a single gene controlled many character, right. So ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रखने की चीज़ है, इसको थोड़ा गो थ्रू होइएगा। मैंने आज छोटा वीडियो बनाया थोड़ा सा आपके लिए कि आप पहले ये Gene Action का टॉपिक कंप्लीट हो जाए। तो अगर आपको कोई डाउट है या आपको कोई इसमें आपको लगता है कुछ कन्फ्यूज़न, तो मुझे डेफिनेटली कमेंट करके बताइए करिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिन्होंने नहीं किया है, और अपने फ्रेंड सर्कल में भी बताइए ताकि वो लोग भी इससे बेनिफिट जो है वो गेन कर सकें, राइट। तो thank you very much, okay.